नमस्कार, मैं सुनीता katha manthan में आप सबका स्वागत करती हूँ। katha manthan में आज सुनिए नारायण गंगोपाध्याय जी की कहानी ek or sharir. गर्मी की छुट्टियों के बाद जब हेड मिस्ट्रेस सुधा सेन गुप्ता स्कूल लौटी तो उसकी मांग में सिंदूर की महीन सी रेखा चमक रही थी। कलाई में सोने की चूड़ियों के साथ सफ़ेद शंख की चूड़ी और रिस्ट वॉच भी नई। आने के पश्चात हस्ताक्षर किया, सुधा मित्र। स्कूल में हलचल मच गई। यह क्या बात है सुधा दीदी, हम लोग जान भी नहीं पाए। सुधा मित्र के गोरे गाल सुर्ख हो गए। रजिस्टर्ड मैरिज थी, अचानक हो गई, किसी को भी खबर नहीं कर सकी। स्कूल के सेक्रेटरी ने हंसकर कहा, बधाई हो, किंतु हम लोग ऐसे नहीं छोड़ेंगे, मुंह तो मीठा करवाना ही पड़ेगा। अच्छी बात है, कहिए कब खाएंगे? अभी नहीं, मिस्टर मित्र को आने दीजिए, जोड़ी मिलेगी उसके बाद। और एक ने जोड़ दिया कि दोनों से दो दिन में दावत लेंगे। ठीक है, ऐसा ही होगा, सुधा मित्र ने सिर हिलाकर कहा। सिर्फ श्यामली घोष का चेहरा तमतमा गया। वह यूं ही गंभीर रहती थी और भी गंभीर होकर बीजगणित के पेज उलटने लगी। सुधा सेन गुप्ता और श्यामली घोष एक ही कॉलेज की सहपाठिनी थी। सुधा हर समय ही ही करना पसंद करती थी। कॉलेज के फंक्शन में मणिपुरी डांस का प्रोग्राम देती एवं कॉलेज स्पोर्ट्स में भी कभी-कभी भाग ले लेती थी। हॉस्टल की लड़कियों की छिपाई हुई खाने की चीज़ें खोजकर चुपचाप उड़ाने में उसका कोई जोड़ नहीं था, किंतु श्यामली का स्वभाव ठीक इसके विपरीत था। हर समय अत्यधिक गंभीरता उसे घेरे रहती थी। हॉस्टल एवं कॉलेज के बीच कृष्णनगर नाम के एक शहर का भी अस्तित्व है, ऐसा उसने कभी महसूस नहीं किया। झूलन या वारदौल का मेला कुछ भी तो उसका ध्यान आकर्षित नहीं कर सकता था, किंतु फिर भी दोनों में आश्चर्यजनक मित्रता थी। वैज्ञानिक नियम के अनुसार जैसे धनात्मक और ऋणात्मक को आकर्षित करता है, ठीक उसी तरह। बीए पास करने के पश्चात दोनों पिछुड़ गए। दो वर्ष तक तो कई कई पृष्ठों के लंबे लंबे पत्र सुधा ने श्यामली को लिखे, किंतु जवाब लिखते समय एक घंटे तक कलम के साथ कसरत करने के बाद भी आठ पंक्तियों से अधिक के समाचार नहीं सूझते थे श्यामली को। अंत में वही हुआ जो प्रायः होता है, दोनों के जीवन दो दिशाओं में बंट गए। चार वर्ष पश्चात M A M Ed head mistress Sudha Sen Gupta को एप्लीकेशन की फाइल उलटते समय श्यामली घोष बीए बीटी की दरखास्त दिखाई दी। कॉलेज का नाम, बीए पास करने का साल आदि से और भी निश्चय हो गया।
प्लेटफार्म पर उतरते ही श्यामली ने देखा सुधा वहां खड़ी है। अरे तुम यहाँ? हाँ तुम्हारे लिए। सच? खुशी से श्यामली की आंखें चमकने लगी। लगता है तुम इसी स्कूल में। स्कूल के चपरासी ने आगे बढ़कर बीच में ही कहा, बड़ी दीदी सब सामान तब? हाँ हाँ रिक्शे में रखवा दो, मेरे क्वार्टर में ही जाएगा। बड़ी दीदी? और स्वभावतः ही श्यामली दो कदम पीछे सरक गई। तो तुम? हाँ भाई हेड मिस्ट्रेस हूँ, क्या करूँ, तकदीर का दोष है, इसके लिए तो शुरू से ही मुझे क्या दूर, दूर कर दोगी? नहीं नहीं मेरा मतलब, और इससे अधिक श्यामली कुछ नहीं बोल सकी। अच्छा चल, यह सब बाद में होता रहेगा, अभी तो घर चलो। चार वर्षों से कितनी बातें इकट्ठी कर रखी हैं तुम्हारे लिए, सारी रात बक बक करते रहने पर भी शेष नहीं होगी। आओ। प्राय खींचते हुए श्यामली को रिक्शे की ओर ले चली। एक बार जो श्यामली को वह ले गई, उसके बाद उसे अपने पास ही रखा। टीचर्स मेस में जाने की बात चलाई तो भी श्यामली ने तो दो एक बार, किंतु सुधा ने हमेशा नाराजगी ही दिखाई। क्यों, यहाँ क्या असुविधा है तुम्हें, जरा मैं भी तो सुनूं। मुझे कुछ भी असुविधा नहीं, कामकां तुम्हें तकलीफ होगी। तकलीफ कैसी, तीन कमरे हैं, मेरे क्या काम आएंगे, और सब खर्च तो दे ही रही हो, बेकार ही क्यों झमेला करती हो। मान से सुधा की आंखें छलछला उठी। घर में अकेली रहती हूँ, रात के समय यदि चोर डकैत आकर खून भी कर जाए तो कोई देखने वाला नहीं। अच्छा ठीक है, अगर अच्छा नहीं लगता तो चली जाओ। श्यामली हंसी, तुम्हारे क्वार्टर से लगकर ही प्रेसिडेंट का घर है और सामने सौ गज की दूरी पर थाना। डकैत अगर आकर गला पकड़ ले तो कोई भी कुछ नहीं कर सकेगा। श्यामली भी कुछ सहायता कर सकेगी ऐसी तो उम्मीद नहीं थी, और इस घर में डकैत कभी आएंगे नहीं, इस बात को श्यामली से अधिक सुधा जानती थी। फिर भी इस तरह जाया नहीं जाता। सभी बात में सुधा का वही ब्रह्मास्त्र, तकदीर का दोष था जो हेडमिस्ट्रेस हो गई, किंतु तुम भी मुझे इतना गैर समझोगी, ऐसा तो मैंने कभी नहीं सोचा था। श्यामली की असली चुभन यही थी। साधारण असिस्टेंट टीचर होकर हेडमिस्ट्रेस से दोस्ती की भूमिका उसे मानो लज्जाजनक मालूम होती थी। कॉलेज के समय की बात दूसरी थी, किंतु अब और श्यामली की इस दुर्बलता को सुधा जानती थी, इसलिए वह कोई भी बात इस तरह शुरू करती कि श्यामली को चुभन के अस्तित्व का प्राणपण से छिपा लेना पड़ता था। फिर भी सात आठ महीने में बहुत कुछ सहज हो आया था। सुधा सेन गुप्ता की यह असाधारण पॉपुलैरिटी थी, छात्राओं को उस पर बहुत श्रद्धा थी, टीचर सभी उसे काफ़ी मानती थी एवं संपूर्ण गवर्निंग बॉडी को उस पर विश्वास था। इसलिए जिस बात का सबसे अधिक डर था उसी ईर्ष्या का लेश मात्र भी सुराग अन्य टीचरों में नहीं मिला श्यामली को। पर इतने दिन बाद फिर से घटाओं की छाया पड़ने लगी। सुधा सेन गुप्ता नहीं, सुधा मित्र।
सिंदूर की सूक्ष्म रेखा चमक रही है। सिर्फ हेड मिस्ट्रेस ही नहीं, दोनों के बीच में किसी तीसरे का दीवार बनकर खड़ा हो जाना ही उसको खटक गया। अन्य टीचरों एवं सेक्रेटरी की तरह श्यामली भी खुश होना चाहती थी। उसने कहना चाहा था हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशंस, किंतु किसी भी तरह नहीं कह पाई। उसका मन आश्चर्यजनक रूप से कुंठित एवं संकीर्ण हो उठा। सुधा को लौटने में देर होगी। स्कूल कमेटी की जरूरी मीटिंग है आज। श्यामली अकेली ही लौटी। कपड़े बदलकर नहाते समय अन्य मनसकता से सारे बाल भिगा बैठी और फिर गीले बालों सहित ही अपने कमरे की खिड़की के बगल में चौकी पर बैठ गई। इस खिड़की में बैठने से कुछ दूर पर एक नदी दिखाई पड़ती है, शिलाई नदी। वास्तविक नाम था शीलावती। बालू के कण दिखाई पड़ते और खेया घाट के फूस वाले छप्पर का एक कोना। नदी के उस पार शाम का लाल रंग दिखाई पड़ रहा था एवं उस लाल रंग के नीचे काली छाया पड़नी शुरू हो गई थी। मनुष्यों के धुंधले आकार, भैंसों का एक झुंड तथा उनके पैरों से उड़ती धूल यहाँ से दिखाई पड़ती है। श्यामली एक टक उसी ओर देखती रही। उसके मन में भी शाम उतर रही थी। सुधा ने शादी कर ली और उसे खबर तक नहीं दी, एक पत्र तक नहीं लिखा और उससे भी बड़ी बात रजिस्टर्ड मैरिज। इसका मतलब बहुत दिनों से यह चल रहा था। घटना अचानक नहीं घटी, किंतु इन आठ महीनों के भीतर सुधा ने एक बार भी उसके सामने बात नहीं चलाई, एक बार भी नहीं कहा कि और एक दीवार खड़ी हो गई थी दोनों के बीच। हो सकता है बताने की इच्छा होकर भी ना बता पाई हो, और श्यामली स्वयं भी तो इसका एक कारण है। पाँच महीने पहले की बात है, स्कूल की और एक टीचर शादी करने के पश्चात रिजाइन करके चली गई थी। सुधा ने कहा था, लीला के पति को देखा था, भाई लड़का अच्छा है, लीला सुखी होगी। कुछ देर श्यामली चुप रही थी। उसके बाद जवाब मिला, नहीं सुखी नहीं रहेगी, मरेगी एक दिन। सुधा चौंक उठी। अचानक अचानक ऐसी इतना सीरियस क्यों कह रही हो? किसी ने तुझे बिट्रे किया है क्या? नहीं, ऐसा दुर्भाग्य तो मेरा कभी नहीं हुआ। तब फिर ऐसी बात क्यों कहती हो? पुरुष जात को जानती हूँ इसलिए वे सभी ऐसे ही होते हैं, लोभी, स्वार्थी, लड़कियों को एक्सप्लॉइट करना छोड़कर दूसरा उद्देश्य ही नहीं रहता उनका। सुधा, अच्छा अच्छा, तुम्हारे भी दिन आएंगे, उस समय कुछ और ही सुनने को मिलेगा। श्यामली, नहीं, वह दिन कभी नहीं आएगा। यह विद्वेष आज का नहीं है, चेतना के अंतस्थल में बचपन से ही जमकर बैठ गया। उसी कृष्णानगर शहर में उनके बगल वाले मकान में एक ओवरसियर महाशय रहते थे। प्रायः ही आधी रात को शराब के नशे में धुत होकर लौटते थे और उसके बाद पत्नी को पीटते थे। उसकी वे दर्दनाक चीखें एवं रोना रात को और भी विभत्स बना देते थे।
उसकी पत्नी का चेहरा भी उसे याद है, किंतु शंख की तरह सफ़ेद रक्तहीन चेहरा, कंकाल मात्र हाथों में दो गुच्छे कांच की चूड़ियां, उकड़ू बैठकर कुएं के पास एक ढेर बर्तनों को मांजती रहती थी वह। उसके बाद कलकत्ते में बीए पढ़ने के समय वह शादीशुदा लड़की पढ़ने आई थी उसके साथ। नौकरी करके गृहस्थी चलाती हूँ, लेकिन फिर भी पांच बच्चे हैं। उनसे कहती हूँ अब दुहाई है, दया करो मुझ पर, माफ़ करो मुझे, बस अब बहुत हो चुका, अब मेरी सामर्थ्य नहीं है, मुझे छुटकारा दो। आजकल तो कितनी ही तरह के ऑपरेशन वगैरह चल रहे हैं, लेकिन वे कहते हैं हम लोग नेहाटी भाटपाड़ा के पंडित वंश के हैं, ये सब बातें पाप हैं, अपनी जबान पर मत लाओ। बचपन की घृणा और भी तीव्र थी एवं मन में कुंडली बांध मारकर बैठ गई। सुधा उस इतिहास को नहीं जानती थी, किंतु श्यामली के मन में को वह अच्छी तरह समझ चुकी थी। हो सकता है इसलिए सब चीजें वह श्यामली से छिपानी पड़ी हो उसको। इस तरह सुधा पे गुस्सा भी तो नहीं किया जा सकता। शीलावती पर धीरे धीरे संध्या उतर आई। लाइटें जल चुकी थी, चकाचौंधपूर्ण खेया घाट की लाइट। श्यामली प्रकाश की ओर एकटक देखती रही। नदी पार कर सभी लोग कहाँ जा रहे हैं? बालू के मैदान आदि को के पार उनका गांव है, कितनी दूर। बालू के बाद उनका अच्छी तरह पीछा नहीं किया जा सकता। नहाने के बाद उसने बालों को अच्छी तरह पोंछा नहीं था। पहना हुआ ब्लाउज बहुत कुछ भीग गया था। अचानक श्यामली के शरीर में एक ठंडी सिरहन उत्पन्न हुई। ऐसा लगा उसके शरीर से ek or sharir उत्पन्न होकर उस पार चला गया है। शिलाई नदी के काली रात एवं उसका काला पानी, उसके बाद गहरा अंधेरा, बालू के उस पार सूसू करके चलती तेज हवा, वन के भीतर से होकर अकेला पागल सा वह कहाँ चला जा रहा है। सुदूर क्षितिज के सीमांत तक कहीं भी रोशनी का नामो निशान नहीं एवं ना ही किसी गांव के होने का आभास होता है। श्यामली चौंक उठी। आश्चर्य, यह सब निरर्थक भावना क्यों उठी मन में? ऐसी अद्भुत चिंता क्यों कर उसके मन में आई? कमरे में जूते की आवाज एवं तीव्र प्रकाश का ज्वार। सुधा ने स्विच दबा दिया था। क्यों इस तरह अंधेरे में बैठी हुई हो? यूं ही श्यामली ने अप्रस्तुत भाव को चेहरे से हटाने की कोशिश की। इतनी जल्दी मीटिंग समाप्त हो गई आज? हाँ, कुछ फॉर्मल बातें थी। अचानक श्यामली के पास बैठ गई सुधा, दोनों हाथ उसके गले में डाल दिए। बहुत नाराज हो ना मुझसे? नाराज क्यों होंगी? शादी की बात तुमसे मैंने पहले नहीं कही। दुविधा हुई एक बार सुधा के मन में सच बोलने, सच बात बोलने में क्या है। बहुत बार बताने की चेष्टा की, किंतु प्रत्येक बार मैंने मेरी जवान तक आई, मैंने बात को वहीं रोक लिया, क्योंकि तुम्हें तो जानती हूँ ना, बोल उठोगी कितनी भयानक बात है ये।
श्यामली सा प्रयास जोर से हंसी। तुम मुझे इतना कठोर क्यों मान लेती हो? मेरे अपने विचार जैसे भी हों, उन्हें तुम्हारे ऊपर जबरदस्ती क्यों थोपना चाहूंगी? यही नियम है भाई, सभी अपनी ही नजरों से तो दूसरों को देखते हैं, तब फिर तुम गुस्सा तो नहीं हो ना? अरे क्या पागलपन करती हो सुधा। अच्छा शादी किस तरह हुई है तो बता। सुधा की शादी के बारे में श्यामली को बिंदु मात्र भी कौतूहल नहीं था, किंतु उसे ऐसा लगा मानो उसके मुंह से यही बात सुनने के लिए सुधा उत्सुक है, और उसका अनुमान ठीक ही निकला। सुधा पलंग छोड़कर उठी नहीं, स्कूल के कपड़े भी नहीं बदले। श्यामली को होम टास्क की कितनी कॉपियां देखनी थी, किंतु उसे नहीं देखने दिया। दाई से प्रायः तीन बार चाय मंगवाई एवं गले के स्वर में छलकते पड़ते सुख और लाज के साथ पूरी कहानी सुनाने लगी। परिचय हुआ था यूनिवर्सिटी में, किंतु पास हो जाने के बाद भी संपर्क मिटा नहीं, बल्कि दिन पर दिन गहरा होता गया। किंतु बिना किसी रोजगार के सहारे लड़के का साहस नहीं हुआ। इकोनॉमिक्स में एमए, अब बैंक में एक अच्छी नौकरी लगी है। अब बाधा किस बात की? सुधा के पिता ठहरे भयंकर कंजर्वेटिव, किसी तरह भी जाति के बाहर नहीं जाएंगे। देखो तो आज के युग में भी क्या मेंटलिटी रखते हैं। माँ ने आपत्ति नहीं की, किंतु पिता की राय के बिना छुट्टियों में ही सिविल मैरिज कर लेनी पड़ी। उस व्यक्ति को देखकर तुम्हें दया आएगी श्यामली? सुधा के स्वर में सचमुच ही सुधा झरने लगी। अरे क्या होपलेस व्यक्ति है, मेस वाला नौकर नए जूते पहनकर देश चला गया, किंतु आंखों से देखकर भी एक शब्द नहीं कहा उसने। तीन महीने के भीतर दो बार ट्राम में पॉकेट कट गई। दोस्त वगैरह रुपए उधार मांग कर ले जाते हैं, वापस नहीं देते, और वह कभी भी जवान खुलकर मांगता नहीं। बोल तो ऐसे भोलानाथ को लेकर मैं क्या करूं? श्यामली के सिर में ना जाने कैसी पीड़ा हो रही थी। दूर नदी की तरफ जहां काला अंधकार छा गया, वहां से खेया घाट की रोशनी मानो उसी की आंखों के तीर की तरह चुभ रही थी। इतनी देर हो गई, फिर भी सुधा चुप क्यों नहीं हो रही? शिष्टाचार की खातिर आखिर बोलना ही पड़ा। फिर भी तुम उस भोलानाथ की दीवानी हो? फिर उसे महसूस हुआ कि नदी के उस पार उसी अंधेरे मैदान के भीतर से उसी रात की हवा में सनसनाते बादल वन की छाया में उसका एक और निसंग शरीर कहाँ कितनी दूर चला गया, उस पथ का कहीं अंत नहीं, अंधकार की भी कोई सीमा नहीं। फिर भी एक महीने में ही सब कुछ सहज लगने लगा श्यामली को। मोटे मोटे लिफाफों के आते ही चोर की तरह सुधा का कमरे के भीतर चले जाना एवं कमरे के बाहर आने के बाद उसकी आंखों में चंचलता की चमक, दोनों गोरे गालों पर भरपूर लाली। श्यामली को बार बार कुछ कहना चाहकर भी कुछ कष्ट से स्वयं को संभाल लेना। मन में एक तीव्र विरक्ति की भावना उठती है श्यामली की। छब्बीस सत्ताईस वर्ष की होने को आई सुधा एक स्कूल की हेड मिस्ट्रेस है। चेहरे एवं आंखों में किशोरी की तरह ऐसी आभा, एक ऐसा तेज निकलता है कि श्यामली के शरीर में जलन होने लगती है। आठ दस पेज की चिट्ठी में क्या तो समाचार लिखते हैं एवं पढ़ने के बाद इस तरह से विहल होने का क्या ही मतलब होता है। इस समय टीचर्स हॉस्टल में चले जाने में कोई हानि नहीं। अब श्यामली को ना रहने से जरा भी असुविधा नहीं होगी सुधा को। यही बात कहने के लिए श्यामली मन को तैयार कर रही थी कि हठात बुखार में पड़ गई। बुखार ऐसा कोई खतरनाक नहीं था, मामूली इन्फ्लुएंजा था, लेकिन श्यामली बहुत कमजोर हो गई। सुधा ने कहा, व्यर्थ ही स्कूल जाने के लिए क्यों व्यग्र हो रही हो? चुपचाप चार पांच दिन पड़ी रहो। तीसरे दिन अकेले पड़े रहना असहनीय हो गया। बाहर जलती हुई दोपहरी में शीलावती की तरफ धूल का एक बवंडर उठता दिखाई पड़ रहा। बुखार सामान्य था, सिर दर्द भी था, किंतु इतना होने पर भी बिस्तर पर पड़े रहने से सारे शरीर में जलन होने लगी। सुधा स्कूल से कई अंग्रेजी किताबें लाई थी, उन्हीं को उलट पुलट कर देखा जाए सोच रही थी। सेल्फ से एक किताब निकालते ही एक हल्के नीले रंग का लिफाफा गिर पड़ा। छी छी छी, ऐसी भी क्या सावधानी, यह पत्र इस तरह बाहर रखना चाहिए। हमेशा ही तो अन्य टीचर्स सुधा के साथ इस कमरे में आती हैं, किताबें भी प्राय ले जाती हैं, किसी के हाथ में यदि। चिट्ठी सहित किताब वापस रखते रखते श्यामली रुकी। इन्फ्लुएंजा के असर से शरीर अस्वस्थ, सिर में भयंकर पीड़ा, बाहर तेज धूप की गर्मी मानो शरीर में ज्वाला फूक रही थी। श्यामली ने बार बार चेष्टा की कि होठों को दांतों से जोरों से दबा ले, फिर भी बिना पढ़े वह लिफाफा नहीं रख सकी, किसी तरह भी नहीं। जब उसने लिफाफा खोला, उसके दोनों हाथ थर थर कांप रहे थे। स्नायुओं में ऐसी ज्वाला ना रहने पर कुछ दूसरा ही असर पड़ता है, किंतु उन्माद में वह उस आठ दस पेज के पत्र को पूरा पढ़ गई। पढ़ते समय बार बार उसके मन में एक ही द्वंद्व मचलता रहा, नहीं पढ़ूंगी, नहीं पढ़ूंगी। फिर भी तीन बार उस पत्र को पढ़ गई। उसके बाद अचानक उसका उन्माद उतर गया। तब वह अपने कमरे की ओर दौड़ पड़ी और बिस्तर पर औंधी लेटकर आंसुओं से तकिए को तर करती रही। यह मैंने क्या किया, मेरा यह कैसा पागलपन है। शाम को जब सुधा लौटी तब उससे नजर नहीं मिला सकी वह। अपने इस अपराध के कारण जैसे जैसे उसे कहीं छिपने की जगह नहीं मिल रही थी। अरे क्यों री इस तरह मुंह ढककर सोई हुई है? सुधा ने डरते हुए कहा। कहीं बुखार तो तेज नहीं हो गया? अपने डॉक्टर को खबर कर दूं? डॉक्टर साहब अपने घर के से व्यक्ति हैं, स्कूल में हाइजीन पढ़ाते हैं। नहीं, बुखार तेज नहीं हुआ, यूं ही लेटी हूँ। तो फिर इस तरह चादर क्यों तान रखी है? मुझे थोड़ी देर सोने दे सुधा। अच्छा ठीक है, सो।
एक तरह की कुत्सित आत्मग्लानि से ही शाम बीत गई। रात को बार बार नींद खुल जाती, काफी पीड़ा महसूस होती। आज सुबह से ही टीचर हॉस्टल में जाने के लिए श्यामली स्वयं को तैयार कर रही थी, किंतु साढ़े दस बजे सुधा स्कूल चली गई। दाई काम निपटाकर घर चली गई और धीरे धीरे हेड मिस्ट्रेस के क्वार्टर पर जैसे निर्जन दोपहरी उतर आई। सिलाई का पानी और बालू का मैदान धूप से जलने लगे। हवा में एक मादक उत्ताप सा था। बुखार नहीं था, फिर भी बुखार की पीड़ा शरीर के प्रत्येक रक्त कण को भेदने लगी। श्यामली के दिमाग में सब, सब कुछ गड़बड़ होने लगा। जिस तरह आग पतंगों को खींचती है, उसी तरह सुधा का कमरा उसे आकर्षित किए रहा। बार बार बिस्तर छोड़कर श्यामली उठती और फिर पड़ी रहती। फिर बिजली की सी तेजी के साथ एक बात उसके दिमाग में आई, इतना संकोच किस लिए, इतनी दुविधा कैसी? चिरकाल से आपस में वे सहेलियां एक दूसरे के पत्र पढ़ती आ रही हैं। किसी प्रकार का भेदभाव और शर्म का आवरण तो उनके बीच नहीं रहा। फिर अभी कैसा? बिजली ही नहीं, तलवार सी चमक उठी उसके मन में और सारी दुविधा टुकड़े टुकड़े हो गई। उसने पत्र पढ़ा। जानकर सुधा गुस्सा नहीं होगी, वह अगर कहती तो इससे पहले ही सुधा स्वयं ही उसे पत्र पढ़ा देती। श्यामली उठकर खड़ी हो गई। इस बार ना तो उसके पांव कांपे और ना ही मन डिगा। नहीं, किताब में और पत्र तो नहीं है। तीव्र उत्तेजना एवं गहरी निराशा से श्यामली के मन में आग सी धधकने लगी। बहुत प्यासे के सामने से पानी हटा लेने से जैसा अनुभव हुआ उसे, अंतर्ज्वाला से उसने दांत पर दांत दबा लिए। तो क्या सुधा ने पत्र बक्से में छिपा कर रखे हैं? उसके पास चाबी का रिंग है, उसी में शायद उसी से प्रयत्न करके देखा जाए। किंतु उसके पहले एक आश्चर्यजनक यथार्थ का अनुभव हुआ उसे। तकिए के नीचे उसे चार पत्र मिल गए। सभी एक दिन में ही पढ़ लेगी, भविष्य के लिए क्या एक भी नहीं रखेगी? किंतु फिर पता नहीं कब समय मिले। सहज ही फिर समय मिलेगा या नहीं कौन जाने। कल उसको स्कूल ज्वाइन करना पड़ेगा, आज ही छोड़ देने से तो नहीं चलेगा। इसके अलावा और भी तो चिट्ठियां आएंगी सुधा की। शनिवार को प्रायः ही रात को सात बजे तक कमेटी की मीटिंग रहती है। श्यामली एक के बाद एक दूसरा लिफाफा खोलने लगी। दिन ढल चला, आकाश को वर्षा के काले बादलों ने ढक लिया। खेया घाट के छप्पर को ना जाने किस तरफ सरका दिया गया है। स्कूल में बीच बीच में रेनी डे होने लगा। चाय के साथ गर्मा गर्म पकौड़ों का आर्डर देकर चंचल नजरों से बार बार श्यामली को ना जाने क्या कहना चाहकर भी अंत तक सुधा ना कह पाने की स्थिति में आ जाती है। आज दिन अच्छा नहीं है रे, सुधा ने कहा। हम्म, छुट्टी मिल गई? धत, छुट्टी के लिए नहीं कह रही हूँ। हृदय को महसूस महसूस कर बिल्कुल प्रोजेक्ट हो गई है तू, सुधा ने गुनगुनाना शुरू किया। सावन आया सखी कहाँ रे नगरिया। श्यामली अनचाही नजरों से देखती रही। वह ठीक समझ नहीं पा रही है कि आजकल कभी कभी सुधा उस उसे बुरू, बुरी क्यों लगने लगती है।
ऐसा लगता है सुधा बहुत अधिक तरल, बहुत ही कम गंभीर, इतनी चंचल एवं ऐसा छटपट करता मन लेकर क्या किसी को अच्छी लग भी सकती है? कलकत्ते से वह निर्बोध व्यक्ति मृदु सुगंध भरे फीके नीले रंग के पत्र में मोतियों की तरह हाथ से लिखे आठ दस पृष्ठों में प्रेम का उच्छ्वास भरकर उसके पास भेजता है। उन पत्रों को पूरी तरह से समझने का मन क्या सुधा ने पाया है? ना जाने क्या सोचकर सुधा ने गाना बंद कर दिया और श्यामली की ओर देखने लगी। यह तुझे क्या हुआ है बोल तो, दिन पर दिन और भी अधिक मास्टरनी हुई जा रही है। श्यामली, मास्टरी करते करते मास्टरनी होने की तो ही तो जरूरत है। बिल्कुल नहीं, अगर ऐसा होता तो कोर्ट से लौटने के बाद वकील की पत्नी के साथ केस लड़ना जरूरी होता। अलग जीवन तो होता ही नहीं उसका। सभी का नहीं रख रहता, लेकिन मैंने दोनों को एक साथ मिला लिया है, कहकर श्यामली चुप हो गई। सुधा के सामने उसने झूठ कहा है। जिस दिन से चिट्ठी चोरी करके पढ़ना शुरू किया है उसी दिन से ही उसका एक जीवन शुरू हो गया है। श्यामली का मुंह लाल हुआ है। झूठी लाज के कारण एक मुहूर्त के लिए स्वयं के सामने सिमट सी गई। ना जाने सुधा क्या कहने जा रही थी कि इससे पहले उसे एक छाता दिखाई पड़ा। उसके बाद गेट खुला। लॉन की घास के भरपूर पानी में रबड़ के जूते छप छप करता हुआ पीली ड्रेस पहने पीला बैग लिए डाकिया दिखाई पड़ा। सुधा कूद कर खड़ी हो गई। श्यामली का हृदय कांप उठा। उसके कान में साए साए आवाज होने लगी। यह प्रथम दिन नहीं है। दिन सप्ताह से ती, तीन सप्ताह से लगातार पियोन के आने का समय होते ही उसका खून तेजी से दौड़ने लगता है। उसी तरह उसके हृदय में आंधी सी चलने लगती है। सुधा की तरह वह भी अच्छी तरह जानती है कि वह मोटा लिफाफा कब आएगा। मृदु सुरभित नीले पृष्ठों पर मुक्ता के से हरफों में एक व्याकुल व्यक्ति के मन के उच्छ्वास अंकित होंगे। इकोनॉमिक्स में एमए बैंक में नौकरी करता है और फिर किस तरह और कहाँ से ऐसी लुभावनी बातें लिखता है। इतनी सब बातें कैसी आती हैं उसके दिमाग में। जल्दी नजरों से श्यामली देखती रही। सुधा को पत्र मिल गया है। उसने चाय बहुत थोड़ी सी ही पी थी, किंतु उसे यूं ही छोड़ पत्र लेकर वह अपने कमरे में चली गई और श्यामली अकेली बैठी रही। पत्र सुधा को लिखा गया है। सुधा ही पहले पढ़े यह उचित है, किंतु मन की ज्वाला, मन की ज्वाला को वह किस तरह भी शांत नहीं कर पा रही है। सुधा चंचल है, वह कभी गंभीर नहीं हो सकती। शरारत एवं चंचलता के कारण उसकी दोनों आंखें हर समय चमकती रहती हैं। क्या इस पत्र को समझने लायक उसका मन एवं हृदय है उसके पास? दूर कलकत्ते के एकाकी व्यक्ति का प्रलाप क्या उसके मन को छू सकता है? इस तरह के पत्र पढ़ने के बाद कभी भी तो उसने सुधा को ऐसी हालत में नहीं देखा कि वह खिड़की में बैठकर तारे गिनते रात काटती हो या आधी रात के समय चांदनी रात में बाहर लॉन पर चहलकदमी करती दिखाई देती हो। कभी भी तो ऐसा नहीं हुआ। रात ग्यारह बजे से सुबह पाँच बजे तक वह सुख की नींद सोती रहती है और सुबह जब उसकी नींद खुलती है तो उसके गाने की एक गुनगुनाहट सुनाई देती है और फिर आती उसकी उल्लसित पुकार, ए आना जल्दी, चाय ठंडी हो गई।
सुधा को पत्र पाने का सिर्फ अभ्यास मात्र है, जैसे उसके स्कूल जाने की आदत या गवर्निंग बॉडी की मीटिंग। शुरू शुरू में श्यामली स्वयं से ही प्रश्न करती कि सुधा की जैसी मर्जी वैसे करे, उसकी व्यक्तिगत बातों से तुम्हें क्या मतलब, तुम्हारे मन में ऐसी दुर्भावना क्यों? किंतु मन की भावना को किसी तरह भी मिटा पाने में असमर्थ होकर अंत में उसने इसका प्रयत्न करना ही छोड़ दिया। अब बीच बीच में उसे सुधा बहुत बुरी लगती है, बहुत ही ज्यादा बुरी। उस दूर बैठे व्यक्ति को किसी दिन सामने पाकर वह सीधा उसी से प्रश्न करेगी, तुम इस तरह की बातें उसे क्यों लिखते हो? क्या वह तुम्हारी बातें समझ सकती है? सुधा दौड़ी आई कमरे में। श्यामली, श्यामली! श्यामली ने नजर उठाई। भयानक खबर है भाई, वह आ रहा है। हृदय में श्यामली की फिर आंधी सी उठी। उसके मुंह से कोई आवाज नहीं निकल सकी। वह शाम की ट्रेन से आ जाएगा। खुशी के मारे सुधा का चेहरा चमक रहा था। तो दो दिन की छुट्टी लिया, मुझे भी छुट्टी लेनी पड़ेगी, शनिवार एवं रविवार की मीटिंग भी। अंत की बात शायद श्यामली के कानों पहुंची भी नहीं, वह उठ खड़ी हुई। तो फिर मैं टीचर्स मेस, टीचर्स मेस में क्यों? तुम्हारे पति आ रहे हैं, मैं यहाँ फालतू मत बक, तीन कमरे हैं, तुम्हारे रहने से अब सुविधा कैसी? वह अपनी आदत के अनुसार सुधा ने श्यामली के गले में अपनी बाहें डाल, तुम्हारे रहने से मेरे पति देवता को दो एक तरह का बढ़िया का खाना खिलाया जाएगा। मुझे तो तुम जानती ही हो, दाल और आलू उबालना छोड़कर कुछ भी पकाना नहीं आता। पति देवता शब्द विचित्र तरह से अस्वाभाविक लगा श्यामली के कानों में। गले से लिपटा सुधा का हाथ सांप के फन की तरह महसूस हो रहा था। वह झटक कर चाहकर भी श्यामली ऐसा नहीं कर सकी कि सुधा, सुधा को अलग कर दे। सुधा स्टेशन गई है, छुट्टी मांगने की जरूरत ही नहीं हुई। भले यानी सेक्रेटरी ने अनुरोध सहित अपनी गाड़ी भी भेज दी। उन्होंने कहा, मिस्टर मित्र स्टेशन से रिक्शे में आएंगे, हमारी क्या इज्जत रहेगी। श्यामली बरामदे में खड़ी थी। सुधा की बात वह नहीं जानती है, किंतु ये दो दिन जिस तरह बिताए हैं वही जानती है। आश्चर्य, घोर आश्चर्य। इस तरह के पत्र जो लिखता है व्यक्ति देखने में कैसा होगा? सुधा के मुंह से उसके बारे में उसने किसी प्रकार का भी विवरण नहीं सुना है और ना ही उसने सुधा को कभी प्रश्रय दिया। किंतु श्यामली के मन की आंखें आंखों में एक चेहरा कुछ कुछ स्पष्ट सा हो गया। चेहरा रहा, लंबा चेहरा, माथे पर घुंघराले बाल, रंग बहुत गोरा नहीं, कुछ कुछ स्निग्ध श्यामल, चरित्र में एक ऐसी तरह की भीरुता, वह चाहे जितनी ही आठ दस पेज की चिट्ठी क्यों ना लिखे, स्वभाव से वह अल्पभाषी है। लजीली मुस्कुराहट में ही आधी बातों को कह देता है। सुधा के संग उसका साम्य नहीं, बिल्कुल ही नहीं। दिन बीत चला। लॉन की घास पर अवसन शाम काली होने लगी। श्यामली कलाई पर बंधी घड़ी देखी। आश्चर्य, गाड़ी आए आधा घंटा हो चुका था, फिर भी इतनी देर क्यों कर रही है सुधा? ठीक उसी समय कार की आवाज सुनाई पड़ी। एक अर्थहीन भय एवं लज्जा से श्यामली का मन हुआ दौड़कर कमरे में चली जाए, किंतु नहीं गई। सांस रोके वह खड़ी रही।
गाड़ी आकर गेट के सामने रुकी। सुधा अकेले ही उतरी, उसका चेहरा उदास है। श्यामली के पास आकर क्लांति भरे स्वर से बोली, वह नहीं आया री, ट्रेन के जाने के बाद लौटी हूँ। लौटते समय रास्ते में पियोन ने एक टेलीग्राम दिया। कुछ जरूरी कार्यवश लास्ट मोमेंट बैंक ने रोक लिया। हो सकेगा तो नेक्स्ट वीक आऊंगा। श्यामली रेलिंग को कसकर पकड़े खड़ी रही। एक अज्ञात पीड़ा से मानो उसकी दोनों आंखें बंद हुई जा रही हैं। किस मुश्किल से उसने ये दो दिन व्यतीत किए थे। सब झूठ, सब निरर्थक हो गया। शाम की छाया पर ना जाने कहाँ से एक अंधकार पिंड झपट पड़ा। आकारहीन यंत्र की तरह वह श्यामली की तरफ ही तो बड़ा चला आ रहा है। एक निश्वास छोड़कर सुधा ने कहा, क्या होपलेस व्यक्ति है। गुस्से से चिट्ठी का जवाब भी नहीं दूंगी तो स्वयं दौड़ा चलाएगा। इधर तुमने भी तो कितनी मेहनत की थी, उसके लिए इतनी तरह इतनी इतनी तरह का खाना तैयार किया। मरने दो, उसकी तकदीर में बोर्डिंग का रुखा सुखा ही लिखा है तो चबाए। यह खाना तो हम सब लोग ही खत्म कर लेंगे। कहते कहते सुधा की नज़र श्यामली पर पड़ी। तत्काल वह अपना दुख भूल गई और उसकी इसका स्वाभाविक कौतूहल जाग उठा। अरे तुमने तो आज गजब का श्रृंगार किया है, इसके पहले तो ऐसा कभी नहीं देखा। तुम भी किसी दिन सेंट लगा सकती हो, यह तो सपने में भी नहीं पता था मुझे। कहकर सुधा खिलखिलाकर हंस पड़ी। ऐसा लगता है मानो मेरा नहीं तुम्हारा पति ही आ रहा है। कहते हुए सुधा स्तब्ध रह गई। श्यामली का चेहरा सफेद हो गया, उसकी तरफ देखा भी नहीं जाता। गुस्सा मत होना भाई, मैं तो मजाक कर रही हूँ। जानती हूँ ऐसे मजाक तुम्हें बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, किंतु अचानक मुझसे मुझे माफ़ करो श्यामली, श्यामली बहन मुझे माफ़ कर दे। किंतु इतने में फटाक से श्यामली के कमरे का दरवाज़ा बंद हो गया। बंद दरवाजे से पीठ टिकाए कठोर श्यामली खड़ी है, किसी थके यंत्र की तरह निश्वास छोड़ रही है, मानो प्राणों की समूची शक्ति द्वारा वह बाहर की जमीन से स्वयं को बचाना चाहती हो। एक क्षण में हो जैसे नग्न हो नग्न हो गई हो। सुधा के सामने, दुनिया के सामने, वह स्वयं अपने भी सामने। सुधा के मात्र एक बात से मानो उसका संपूर्ण आवरण हट गया है। अपने भीतर के सर्वनाशी खालीपन की तरफ वह अपलक आग बबूला नजरों से देखती रही। सुधा को लौटने में रात हो गई। निराश उदास मन को कुछ सहज करने के लिए वह टीचर्स मेस में ही कुछ देर के लिए चली गई थी। घर लौटते ही दाई ने एक पत्र दिया, श्यामली का पत्र। आवश्यक कार्य से उसे शाम की ट्रेन से ही कलकत्ता जाना पड़ रहा है। उसी के साथ एक महीने की छुट्टी की दरखास्त, विदाउट पे होने से भी कोई हर्ज नहीं। सारी बात का स्वयं के अनुसार अनुमान लगाने के बाद जब सुधा पश्चाताप में डूबी निश्चल बैठी है, तब मैदान के काले अंधकार के भीतर से ट्रेन दौड़ती चली जा रही है। उसी अंधकार के भीतर से एक आकारहीन अंधेरे पिंड की तरह ना जाने क्या है जो धीरे धीरे श्यामली की ओर बढ़ता चला आ रहा है। कोयले के चूरे से आच्छन्न अपलक दृष्टि से उसकी ओर ताकते हुए श्यामली को जैसे अब कुछ कुछ समझ में आ रहा है कि क्यों उसका ek or sharir उस दिन शीलावती पार कर रात को उस पथ से होकर आगे बढ़ चला था जिस पथ का नहीं कहीं अंत नहीं, जो पथ कभी उसे कहीं भी कभी भी नहीं पहुंचा पाएगा।